नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हिंदी नोली शो में तोस्तों तुर्की जी हाँ एक ऐसा देश जिसने एक मात्र देश पाकिस्तान के लावा जिसने खुल कर भारत का विरोध हिया यूनाटी नेशन में कश्मीर के मुद्दे पर और अभी नहीं अजादी के बाद से ही त पाकिस्तान को मिलिटरली भी सपोर्ट किया और मुला जो वर्ल्ल स्टेज पर भी जो पाकिस्तान को सबसे अग्याद सब्सक्राइब सपोर्ट तुर्की हमेंसा देता रहा है लेकिन भारत क्या करता था अब तक हम अपनी जो हमारी मजबूरिया होती थी डिप्लोमेटिक दे पाते, दूसरा वो नेटो का अलाए नेटो मेंबर भी है, तो हमारे जवाब देना बनता नहीं था, लेकिन, अब भारत ने जैसे ही अपनी एक महार शक्ति के रूप में उभरना शुरू किया है, तो हमने जवाब देना की तैय कर लिया है, तुर्की को और भी तकडे रू से दोनों तरफ से तुर्की को घेरने की पूरी तयार ही है और तुर्की भी इस बात को लेकर पूरी बहस चलिए कि भारत अब पूरे फोम में तो पहले आप जान लिजे कि अर्मेडिया है कहाँ पर और पूरी procedure सुझ लिए तुर्की और ऐर्मेनिया के बीच का तो जल दोस्तो यह रहा हमारा भ uniquely यह वह आप चलता है पूरद Č prophets के और तुरकी और तूर के बिलकुल यह रहा इसरं बॉडर पर फार यह दूसरी तरफ से इस्ट साइड से जो अर्मीनिया की योड से और जो नीचे की साइड से हैं यहां पर साइपरस को एक सरी किसे वारत सपोर्ट करेगा इससे कि टर्की को लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा दोस्तों देखिए आप देख सकते हैं यह कहीं सारे बोडर को ल लेवल पर नरशनहार किया है उटोमर एंपायर ने जो पहले टर्की का पहले नाम भी कह सकते हैं उसने बड़े और उसे जस्तिफाइब भी करते हैं वह लोग बहुत को एक ट्रकीश जस्तिफाइब किया जाता है टर्कीस लोगों के बीच में टर्कीस ब्रेइडेंट खुल खुल कर सामने कई बार यह चीजे कहा देते हैं कि वह बिलकुल उस समय के इसाब से सही किया था हुँने आप समझ सकते हो कितनी बड़े राइवल ही है और भारत ने दोनों देशों से भारत के प्रदानमंत्री ने मेटिंग किये पहले साइपर्स के और फिर जो वहां के प्रा कैसे गेना शुरू करता है और टर्की की मीडिया में भी इस बात को आप टी आर्टी वर्ड के जो वहां की टर्की की एक बहुत बड़ी न्यूस अजिंसी है वहां पर इस बात को डिबेट है कि क्या भारत जैसे बड़े देश को तुर्की को छेड़ना जरूरी था मतलब कि अभी बताओं तुर्की के बहुत सारे अपने बहुत सारे इशू हो रखे है उसकी अप अमेरिका को लेकर तनातनी हो रही है इसके लावा उसकी इकोनमी भयंकर आप समझ रहोंगे एकोनमी का मैं बताओं हाल क्या है वहां पर उनकी जो मुद्रा है वो 50% तक गिर गई यान हिसाफ 70 रुपए है तो वो उनका हिसाब से 140 यानि दुगना हो चुका है उनकी इकोनमी बिल्कुल करने वाली है और जो एद्रोगान है वो खुद हार एक बार हार चुके हैं इस्तांबूल के लेक्शन में और मैंने पीछली वीडियो में बता रहा है कि इस्तांबूल तु क्योंकि भारत सपोर्ट करेगा साइप्रस को और अर्मेनिया को वापर थोड़ी बहुत इंवेश्टमेंट भी कर सकता है और साइप्रस के लिए तो लिटरली यही कहा दया प्राइम मिनिस्टर मोदी ने कि हम आपकी इंटेगरेटी को सम्मान करते हैं आपकी सबसंत्रता को हम सम्मान करते हैं तुर्की को बहुत बड़ा धक्का लगा है डिप्लोमेटिकली मतलब कि अपने आपको एक तरी से खालीफ या खलीफा बनाने की जो सोच है एद्रोगान की उसे भी धक्का है क्योंकि देखिए भारत जैसे दुनिया की सब्सविट डेमोक्रेसी से टक्कर में वहां पर बयान दे दिया इन्वेट नेशन में उन्हें मतलब कि तर्किश कम जो कंपनिया जैंवें लगातार सोच रहे हैं कि भारत में इन्वेस्टमेंट के जाए ताकि वहां पर कुछ उनका समान खपत हो उनके एक्सपोर्ट वड़े जिससे कि उनकी कौन में कुछ लेकिन अद्रोगान के जो बयान है न यह एक तर्किश से चिंता का सबब बने हुए हैं तर्की के लिए तर्की के जो बिजनसमेन है उनके लिए भी और यही एक बड़ा चैलेंज उनके सामने बनकर फेस हो रहा है क्योंकि भारत ही एक मात्र ऐसी दुनिया में आपको बता हुँ भारत एक मात्र ऐसा देश है जहांपर डवल्पमेंट के लिए गुंजाइस बची है नहीं तो देखिए मतलब के जहांके लिए जो ग्रोथ है वहां पर गुझे से भारत में बची है अभी आपको बता हूँ चीन में कोई गुंजाइस ने भोद की вам पर लगाता गिर रही है, अमेरिका में, यूरोप में, हर जग है, लेकिन भारत एक ऐसा देसी है, जहाँ पर बहुत गुंजाे से अभी भी growth की और वहाँ पर इसलिए दुनिया भर्र के कम्पनिय आ रही है. अमेरिका क्योंनि भॉक दॉंक्छा भारत के खिलाफ हां, आज़ेकर लेकिन तर्की तो पता नहीं कौन पस्चिम से निकाल दाया सूरज को और यह खेर उन्हें ही फेस करना पड़ेगा हमें क्या हमारे प्राइमिस्टर हमारी सरकार तो काम पे लगे हुए उनकी बैंड बजाने की और तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा आप चाहते क्या भारत को और मीनिया को सपोर्ट करना चाहिए नहीं कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो देखतें के लिए आपका धन्यवाद चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना मैं ऐसी बहुत सारे डिफेंस फोरेंट पोलिस कर फाइनेंसेल लेटीड हमेशा वीडियो लेके आता है रहता हूँ आपके लिए नई नई वीडियो हमेशा आती रहें जे आपके लिए तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना मत बोलना थैंकिव बहुत पूचिंग वीडि